आप सभी YouTube तो यूज़ करते ही होंगे, YouTube यूज़ करते हैं कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, लेकिन क्या पता है आपके YouTube के अंदर भी कुछ शॉर्टकट कीज है video प्ले करने के लिए, पॉज करने के लिए, फास्ट प्ले करने के लिए। यस जी हाँ दोस्तों, कुछ शॉर्टकट है YouTube के जो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है अगर आप रेगुलर YouTube व्यूअर हो तो। चलिए शुरू करते हैं ये technology भरा video. कंप्लीट technology चैनल पे मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। Let's begin. Computer में स्मार्ट बनने के लिए subscribe कीजिए चैनल को और बेल आइकॉन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नए video के अपडेट्स आपको मिलते रहे।
तो चलिए, लैपटॉप और डेस्कटॉप पे YouTube अगर आप यूज़ करते हो और अगर आपको स्मार्टली YouTube यूज़ करना है तो ये शॉर्टकट जानना बहुत ज़रूरी है। तो कौन से है वो शॉर्टकट्स मैं आपको बताने वाला हूँ। टोटल मैं यहाँ पे 15 शॉर्टकट्स आपको बताने वाला हूँ दोस्तों। तो सबसे पहला जो शॉर्टकट है उसमें YouTube यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मैंने एक video विजिट किया है और इस video को मैं मिनी प्लेयर में ओपन करना चाहता हूँ। तो मैं बस आई बटन प्रेस करूँगा यहाँ पे। तो जैसे मैं आई बटन प्रेस करूँगा आप यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड में ये video आ चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट साइड में, और यहाँ पे मैं प्ले करूँगा तो चालू रहेगा ये video. फिलहाल मैंने इसका आवाज़ तो म्यूट करके रखा है, लेकिन
केबल से कनेक्ट करना पड़ता है, मतलब वाईफाई जो।
यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आवाज़ अभी चालू किया था। तो यहाँ पे ये कंटिन्यू चालू रहेगा मिनी प्लेयर में राइट कॉर्नर में। अगर आप दोबारा आई प्रेस करते हो तो ये नॉर्मल मोड में आ जाता है, जैसे नॉर्मल मोड था वैसे। आई प्रेस कीजिए मिनी और आई प्रेस कीजिए नॉर्मल मोड में। अगर आप इसे सिनेमा व्यू में देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको टी बटन प्रेस करना है, बस सिंपल है। टी बटन प्रेस कीजिए। यहाँ पे जो साइड में आपको अलग-अलग वीडियोस दिखाई दे रहे थे वो अभी नहीं है। दोबारा टी बटन प्रेस कीजिए, आप देख सकते हैं नॉर्मल व्यू में आप आ चुके हैं। video हमारा वैसे ही चालू है नॉर्मल व्यू के अंदर। अब मैं इस video को फुल स्क्रीन में देखना चाहता हूँ, एफ। अब आप देख सकते हैं ये video फुल स्क्रीन में चल रहा है दोस्तों। अब मैं यहाँ पे एस्केप बटन प्रेस करता हूँ। ये एस्केप बटन प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे फुल स्क्रीन क्लोज हो चुका है। video तो मैंने पॉज कर दिया। video आप माउस से क्लिक करके पॉज कर सकते हैं, लेकिन आपको कीबोर्ड से अगर करना है पॉज तो उसके लिए आपको के बटन प्रेस करना है। देखिए मैं के प्रेस कर रहा हूँ, प्ले हो रहा है, के प्रेस कर रहा हूँ, पॉज हो रहा है। तो पॉज के लिए कीबोर्ड से डायरेक्ट शॉर्टकट है के, के से पॉज होता है और प्ले होता है, याद रखना है। हम दरअसल स्पेस यूज़ करते हैं, लेकिन स्पेस से क्या होता है कभी-कभी ब्राउज़र स्क्रॉल भी हो जाता है, तो उसकी जगह आप के कीबोर्ड पे अगर डायरेक्ट प्रेस करते हो तो पॉज और प्ले हो जाता है। सिंपल है। तो मैंने आपको कुछ शॉर्टकट कीज बताई, I then T then एफ़ फॉर फुल स्क्रीन, उसके बाद पॉज करने के लिए के। अब मुझे video थोड़ा सा फास्ट आगे लेना है, मतलब थोड़ा सा फॉरवर्ड कर देना है, जैसे प्ले हो रहा है और 10 सेकेंड आगे जाना है, तो मैं एल बटन प्रेस करूंगा, 10 सेकेंड फॉरवर्ड हो जाएगा video. देखिए एल बटन प्रेस करेंगे, आप देख रहे हैं बीच में एक छोटा सा आपको आइकॉन दिखाई दे रहा है 10 सेकेंड्स का। आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे मैं प्रेस कर रहा हूँ बीच में आपको दिख रहा है टेन टेन सेकेंड्स आगे जा रहा है। अगर मैं 10 सेकेंड्स पीछे लेना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे जे बटन प्रेस करते जाऊँगा और आपको यहाँ पे इफेक्ट दिखाई दे रहा है video के ऊपर बीच में। देखिए आप यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं माउस से दिखा रहा हूँ आपको, तो video के ऊपर बीच में आप देख सकते हैं ये 10 सेकेंड्स रिवाइंड मतलब पीछे जा रहा है video. अगर आप 5 ही सेकेंड लेना चाहते हैं तो आप राइट एरो के प्रेस कीजिए, 5 सेकेंड्स आगे जाएगा, और लेफ्ट एरो प्रेस करेंगे तो 5 सेकेंड्स पीछे जाएगा। मतलब जे और एल से 10 सेकेंड आगे पीछे हो रहा है, लेफ्ट और राइट एरो की से 5 सेकेंड्स आगे पीछे होता है। तो आप जो चाहिए वो यूज़ कर सकते हैं। अब आपने लेफ्ट और राइट एरो का यूज़ देख लिया, लेकिन मैं आपको बताऊं कि अप एंड डाउन एरो का भी यहाँ पे यूज़ होता है, जिससे हम वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आपको वॉल्यूम कम ज़्यादा करना है तो इसके लिए अप एंड डाउन एरो कर सकते हैं, लेकिन क्या करना है उसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको टैप करना है। टैप करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं टैप ब्लू मार्क नीचे आ चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं आप पॉज और प्ले पे ब्लू आउटलाइन आ चुकी है। फिर टैप कीजिए, आप देख सकते हैं ये नेक्स्ट बटन पे आ चुका है। टैप कीजिए, साउंड पे आ रहा है, टैप कीजिए इस पे आने के बाद अब अप और डाउन एरो आप प्रेस कर सकते हैं। आपको दिखाई दे रहा है मैं डाउन एरो प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे स्क्रीन के बीच में आप देख सकते हैं जीरो परसेंटेज आवाज़ हो गया। फिर अप एरो प्रेस करता हूँ फाइव टेन फिफ्टीन इस तरह से बढ़ते जा रहा है। अप एरो से आप आवाज़ बढ़ा सकते हैं। फिलहाल मैंने इसका आवाज़ म्यूट किया है, अब मैं प्ले करके दिखाता हूँ आपको।
के बाद होगा क्या, यहाँ पे इस तरह से डब्ल्यू लैन मीडिया ड्राइवर इंस्टॉल करने के लिए आ जाएगा।
ये आवाज़ कम हो गया।
इसमें बस आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल करना है।
यहाँ पे देखिए
ऑलरेडी ये सेटअप मैंने इंस्टॉल किया है मेरे कंप्यूटर में, तो इसलिए मैं डायरेक्टली डेट्स के थ्रू इसे कनेक्ट करके दिखाऊंगा।
इस तरह से आप आवाज़ कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन आपको इसके लिए टैप करके पॉइंट वहाँ पे लाना पड़ेगा, तभी ये एक्टिवेट होगा।
मैंने।
इस तरह से आप कर सकते हैं। ये एक शॉर्टकट कीज मुझे बतानी थी, लेकिन आवाज़ आपको पूरा बंद ही कर देना है, मतलब म्यूट कर देना है, तो आप एम प्रेस कीजिए। एम प्रेस करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ये म्यूट हो चुका है। नीचे देखिए म्यूट, यहाँ पे साउंड के ऊपर क्रॉस आ चुका है, यानी कि म्यूट। आप दोबारा एम प्रेस करेंगे अनम्यूट, तो म्यूट और अनम्यूट करने के लिए एम ये शॉर्टकट की आपको यूज़ करनी है। तो बहुत सारी शॉर्टकट कीज़ मैंने अभी बताई आपको, एक बार थोड़ा सा रिवाइंड करके देख लीजिए। आई प्रेस करते ही ब्राउज़र मिनिमाइज हो जाता है, मतलब आपका जो video प्लेयर है वो छोटा आ जाएगा। आई प्रेस करते ही नॉर्मल मोड, टी प्रेस करते ही सिनेमा मोड, एफ प्रेस करते ही फुल स्क्रीन और एस्केप प्रेस करते ही दोबारा फुल स्क्रीन एग्जिट हो जाता है। आप यहाँ पे जे के एल प्रेस कर सकते हैं, के से video स्टॉप होता है। जे से क्या होता है, जे से 10 सेकेंड पीछे आता है जे से, और एल से 10 सेकेंड आगे जाता है। ये मैं बस आपको रिवाइंड करा रहा हूँ शॉर्टकट कीज़ आपको याद रखने के लिए। एम प्रेस कर रहा हूँ म्यूट के लिए, सिंपल है। और लेफ्ट और राइट एरो प्रेस कर सकते हैं आप video 10 सेकेंड आगे और पीछे लेने के लिए, और up and down arrow press कर सकते हैं वॉल्यूम कम ज़्यादा करने के लिए, लेकिन उसके पहले आपको टैप करके यहाँ पे पॉइंट्स लेके आना पड़ेगा। ये ब्लू जो आउटलाइन है यानी कि सिलेक्शन आपको यहाँ पे लेके आना है, फिर अप एंड डाउन एरो आप प्रेस कर सकते हैं आसानी से।
video तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक का video आपको अच्छा लगा है तो like बटन पे क्लिक कीजिए, जल्दी से कीजिए। किया ना?
अब मैं आपको बताऊं कि video नॉर्मल स्पीड में चालू है। नॉर्मल स्पीड से अगर आप इसका स्पीड बढ़ाना चाहते हैं तो आपको शिफ्ट और ग्रेटर देन साइन प्रेस करना है। स्पीड यहाँ पे बढ़ेगा, ऊपर आपको दिख रहा है स्पीड बढ़ते जा रहा है video का। टू एक्स हो चुका है, टू एक्स एक फास्ट स्पीड रहेगा, टू एक्स तक जाएगा ये स्पीड। अब ये स्पीड video फास्ट प्ले हो रहा है। अगर आप इसे नॉर्मल स्पीड में वापस लाना चाहते हैं तो शिफ्ट एंड लेस देन आपको प्रेस करना होगा, नॉर्मल स्पीड में ये आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे नॉर्मल स्पीड वन एक्स और उससे भी कम करना मतलब स्लो करना है तो अभी देखो zero point twenty five x normal speed तो आ गया। फिर मैंने शिफ्ट और लेस देन किया तो zero point twenty five x तक यहाँ पे स्लो हो गया video बहुत। तो फास्ट और स्लो आप कर सकते हैं शिफ्ट और ग्रेटर देन और शिफ्ट और लेस देन, ये शॉर्टकट की से ये याद रखना बहुत ज़रूरी है जब भी आपको video फास्ट प्ले करना रहेगा दोस्तों। और हाँ जी दोस्तों, अगर video के बिगिनिंग में आपको जाना है तो डायरेक्टली आपको जीरो प्रेस करना है, मतलब video फिर से बिगिनिंग से स्टार्ट हो गया। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ अभी, और फिर से मुझे जीरो से स्टार्ट करना है तो जीरो बटन प्रेस कीजिए, या होम की भी आप प्रेस कर सकते हैं, कीबोर्ड पे होम की या जीरो की प्रेस करेंगे तो video बिगिनिंग से स्टार्ट होता है। लेकिन आपको video ट्वेंटी परसेंटेज से स्टार्ट करना है तो क्या करना है, टू प्रेस कीजिए, थर्टी परसेंटेज के लिए थ्री, फोर्टी परसेंटेज के लिए फोर, और ऐसे ही आगे five six seven eight nine आप उतने परसेंटेज के लिए प्रेस कर सकते हैं। फाइव मतलब फिफ्टी, सिक्स मतलब सिक्सटी परसेंटेज, ऐसे परसेंटेज में video आगे आगे बढ़ते रहेगा। बस टू से स्टार्ट होगा, नाइन तक यहाँ पे परसेंटेज आएगा, टू से ट्वेंटी आएगा, वन से यहाँ पे टेन परसेंटेज वगैरह होता नहीं, बस जीरो से यहाँ पे स्टार्टिंग से video स्टार्ट होता है। जैसे मैंने जीरो प्रेस किया तो स्टार्टिंग से video वापस स्टार्ट हो गया, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। अच्छा, अगर आपके video में यहाँ पे कैप्शंस दे रहेंगे यानी सबटाइटल्स आता है बहुत बार, यहाँ पे नीचे आता है, मेरे video में तो सबटाइटल्स नहीं है लेकिन ज़्यादातर इंग्लिश video में सबटाइटल्स रहते हैं। अगर वो सबटाइटल्स देखना चाहते हैं आप तो आप सी बटन प्रेस करेंगे तो सबटाइटल्स यहाँ पे दिखाई देते हैं, कैप्शंस इंग्लिश में दिखाई देते हैं। यहाँ पे फिलहाल नहीं है, मैं कोई इंग्लिश video ओपन करूँगा उसमें सबटाइटल्स रहेंगे तो डायरेक्टली आपको सबटाइटल्स दिखाई देते हैं। आप सी प्रेस करेंगे तो सबटाइटल्स आते हैं नीचे इंग्लिश में लिख के। और अगर आप इस video से डायरेक्टली जाना चाहते हैं YouTube के सर्च बार में, यहाँ पे कुछ और दूसरा video सर्च करना चाहते हैं तो आपको बस ये स्लैश प्रेस करना है, जो कि इमेज यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ। स्लैश प्रेस कीजिए और आपका कर्सर कहाँ पे आ रहा है, डायरेक्टली सर्च बार में आ रहा है। और यहाँ पे मैंने क्या सर्च किया आपको दिखाई दे रहा है कंप्लीट technology. ऐसा आप कुछ और सर्च करना चाहते हो तो यहाँ से सर्च कीजिए, टाइप करके सर्च कर सकते हैं। तो video से डायरेक्टली अगर आप सर्च बार में जाना चाहते हो तो स्लैश ये प्रेस करना है बटन कीबोर्ड पे, दैट्स इट. और अभी आखिरी शॉर्टकट की तरफ बढ़ते हैं। अगर हमें यहाँ पे इस video से नेक्स्ट video की तरफ जंप करना है, जैसे यहाँ पे ये नेक्स्ट video राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा है, अप नेक्स्ट करके आ रहा है, और इस video में हम माउस क्लिक करके आते हैं, लेकिन आपको कीबोर्ड से आना है तो उसके लिए बस शिफ्ट और एन बटन आपको प्रेस करना है। शिफ्ट एन से आप नेक्स्ट video में चले जाएंगे, डायरेक्टली नेक्स्ट video में आप आएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक्स्ट video यहाँ पे ओपन हो गया है, यहाँ पे एडवर्टाइज आई है बीच में, और आप यहाँ पे उसका टाइटल देख सकते हैं, नए video में आ चुके हैं। लेकिन आपको प्रीवियस video में जाना है तो प्रीवियस video यहाँ पे ये स्किप ऐड करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ। प्रीवियस video का यहाँ पे बटन नहीं आ रहा है, बस नेक्स्ट आप जा सकते हैं। तो प्रीवियस video का बटन कब आता है या उसकी शॉर्टकट की क्या है? प्रीवियस video का बटन तब आता है जब आप प्लेलिस्ट ओपन करते हैं। चलिए मैं यहाँ पे एक प्लेलिस्ट ओपन करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं प्लेलिस्ट पे क्लिक कर रहा हूँ और प्लेलिस्ट के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग प्लेलिस्ट है। मैं एक प्लेलिस्ट प्ले कर देता हूँ और इस प्लेलिस्ट में अभी video नंबर वन प्ले हो रहा है, तो शिफ्ट एन प्रेस करूँगा तो video नंबर टू यहाँ पे प्ले होगा क्योंकि मैंने नेक्स्ट video यहाँ पे ले लिया है। और अगर प्रीवियस video चाहिए मुझे तो, तो शिफ्ट पी प्रेस करने से हम प्रीवियस video पे आ जाते हैं। दैट्स इट, इतना ही है। Shift N next video, shift P previous video. तो ये थी आखिरी शॉर्टकट की।
सो, ये थे दोस्तों YouTube के शॉर्टकट। अगर आप आज से YouTube कंप्यूटर या लैपटॉप पे यूज कर रहे हो तो ये सारे शॉर्टकट आप यूज करेंगे जरूर, आपका यहाँ पे थोड़ा सा स्मार्टनेस बढ़ने वाला है। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग video के अंदर दोस्तों, लेकिन video को like कर दिया ना, मैंने पहले से बोला था आपको like करने के लिए, किया ही होगा। दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट लिख के मुझे बताइए कि कैसा था आज का video. मिलते हैं अगले video के अंदर, तब तक के लिए चैनल पे और भी मोबाइल टिप्स और कंप्यूटर टिप्स के वीडियोज है वो भी देख लेना। लेता हूं आपसे अलविदा, सीखते रहो, सिखाते रहो, मेरे चैनल के वीडियोस देखते रहो। Bye bye.